हेलो मेरे फूडीज़ cookified with rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी pav bhaji की recipe. तो सबसे पहले हम बनाएंगे भाजी। इस लाजवाब सी भाजी को बनाना शुरू करते हैं और ये भाजी मैं बनाऊंगी कुकर के अंदर। मैंने यहाँ पर लिए हैं बैगन, इसे मैंने थोड़े से बड़े टुकड़ों में रखा है। ये ली है मैंने गाजर और गाजर ली है मैंने दो, जिसे मैंने काटा है गोल टुकड़ों में। आप इससे बड़े टुकड़े भी कर सकते हैं, इससे छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं। अब लेंगे आलू और आलू को भी मैंने बड़े टुकड़ों में ही रखा है। एक आलू को आप बीच में से काट के दो हिस्से करके भी इसके अंदर डाल सकते हैं और इसे हम बिना कलर के बना रहे हैं। तो इसमें कलर के लिए मैंने लिए हैं यहाँ पे चुकंदर। चुकंदर से ना बहुत ही अच्छा कलर आता है, आप किसी में भी चुकंदर को डाल दीजिए, उससे कलर बहुत ही प्यारा आएगा। और चुकंदर मैंने यहाँ पे आधा लिया है क्योंकि अगर आप ज़्यादा चुकंदर डाल दोगे ना तो उससे कलर बहुत ज़्यादा ही आ जाएगा, जो कि ज़्यादा कलर हमें नहीं चाहिए। और ये ली है मैंने मटर। अगर आपको मटर मैश नहीं करनी है, भाजी के अंदर साबुत चाहिए तो आप मटर को अलग से उबाल कर भाजी के अंदर डाल सकते हैं। तो भाजी के लिए मैं यहाँ पे जो जो सब्जी इस्तेमाल कर रही हूँ वो सब मैंने इसके अंदर डाल दी है। आप चाहो तो इसके अंदर शिमला मिर्च भी डाल सकते हो, फूल गोभी भी डाल सकते हो। अगर आप बहुत सारी सब्जी में से अगर एक एक सब्जी भी लोगे ना तो भी भाजी बहुत सारी बन जाएगी। तो अब डाल देते हैं इसके अंदर आधी चम्मच नमक, और कुछ हमें इसके अंदर अभी नहीं डालना है, कोई भी मसाला नहीं डालना है, सिर्फ नमक ही डालना है। अब डालेंगे सब्जियों के अंदर पानी, और पानी भी आपको ज़्यादा नहीं भरना है, सब्जी के आधे तक आपको पानी डालना है। जितने में आधी सब्जियां डूब जाए उतना ही पानी आपको इसके अंदर डालना है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखिए चुकंदर का तो अभी से कलर आना शुरू हो चुका है, पानी में हल्का सा रेड कलर हो चुका है। और सारी ही सब्जियां कितनी प्यारी और कितनी कलरफुल लग रही हैं। तो इन सबको एक साथ रहने देते हैं और कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं। अब कुकर में पाँच से छः सीटी आने देंगे और गैस का जो फ्लेम है उसको आपको हाई रखना है। तो जब तक कुकर के अंदर सीटी आ रही है तो हम थोड़ी सी सब्जियां और काट लेंगे ताकि जब भाजी पक जाए तो उसमें हम भाजी को छोंक सकें। तो मैंने यहाँ पर दो प्याज लिए हैं, प्याज को छील लेंगे। दोनों ही प्याज मैंने छील लिए हैं, बीच में से काट भी लिए हैं। अब बारी है इन्हें धोने की, तो मैंने सारे प्याज धो भी लिए हैं और अब बारी है इसे छोटे टुकड़ों में काटने की। आप चाहो तो प्याज को ज़्यादा बारीक टुकड़ों में भी काट सकते हो या फिर प्याज को थोड़े से बड़े टुकड़ों में भी रख सकते हो। तो मैं प्याज को बारीक टुकड़ों में ही काटूंगी और प्याज को काटने का जो मेरा साथी है वो है चॉपर। तो मैंने सारे प्याज को काट कर चॉपर के अंदर डाल दिया है। अब इसका ढक्कन बंद करके प्याज को छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब चॉपर का ढक्कन खोल देते हैं और ये देखिए, एक सेकंड ब्लेड हटा दूं पहले मैं, अब चम्मच से आपको दिखा देती हूँ। तो इस तरह से मैंने प्याज को बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब इसको निकाल लेते हैं एक कटोरी में। शिमला मिर्च को भी मैंने छोटे ही टुकड़ों में रखा है। आप चाहो तो शिमला मिर्च को बड़े टुकड़ों में काट कर कुकर के अंदर भी डाल सकते हैं। प्याज को मैंने कटोरी के अंदर कर दिया है और इसी चॉपर के अंदर मैं काटूंगी टमाटर। तो मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं जिसे मैंने धो लिया है। अब टमाटर को भी काट कर हम चॉपर के अंदर डाल देंगे।
टमाटर भी कट चुके हैं, अब चॉपर को वापस से बंद कर देंगे और इसका धागा खींचते रहेंगे जिससे जो टमाटर है वो कट जाएंगे। तो टमाटर भी बारीक टुकड़ों में कट चुके हैं, ब्लेड को हटा देते हैं और टमाटर को भी एक कटोरी में करके अलग रख देते हैं। और ये लिए हैं मैंने लहसुन, लहसुन को भी मैं छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। तो सारी सीटी कुकर में आ चुकी हैं, गैस को बंद कर देंगे और कुकर को मैं अभी नहीं खोलूँगी, 10 मिनट रुक कर ही खोलूँगी। कुकर की सारी सीटी निकल चुकी है, अब कुकर का ढक्कन खोल लेंगे और ये देखिए सारी सब्जियों का जो कलर है वो बहुत ही लाइट हो गया है और सारी सब्जियां अच्छे से पक भी चुकी हैं। अब सब्जियों को हमें करना है मैश। तो मेरे पास एक कंचुली है, इस तरह का आपके पास कोई भी चम्मच है तो आप उससे मैश कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास मैशर है तो आप उससे भी इसे मैश कर सकते हैं। सारी सब्जियां अच्छे से मैश हो चुकी हैं और बिना कलर के ही इसके अंदर कितना अच्छा कलर आया है। गैस पे रखेंगे कढ़ाई और इसके अंदर मैंने डाला है आधी चम्मच ऑयल और बटर। बटर को मेल्ट हो जाने देंगे और बटर से ना भाजी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। बटर मेल्ट हो चुका है, अब इसके अंदर डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। ज़्यादा जीरा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही जीरा डालना है। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। अब इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से भुन जाने देंगे। लहसुन और जीरा भुन चुके हैं, अब डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी भून लेंगे। और आपको पता है कि भाजी भी ना बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। अब आप बोलोगे कि भाजी कैसे फ़ायदेमंद होती है, तो मैं आपको बता दूं कि भाजी में ना सिर्फ सब्जियां ही यूज़ होती हैं और ये सारी ही सब्जियां बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। अब डालेंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और इसे भी पका लेंगे। शादी हो या फिर पार्टी, पाव भाजी ना आपको वहाँ भी मिलेगी, क्योंकि पाव भाजी सभी की बहुत फेवरेट होती है, चाहे वो छोटे हो या फिर बड़े। और भाजी को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी ना आप ये भाजी बनाकर तैयार कर सकते हैं। फिर आप ये भाजी पाव के साथ खा सकते हैं। और एक चीज़ मैं बताऊं, आप ये भाजी ना ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। अब डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाँ, तो हम बात कर रहे थे ब्रेड और पाव की। तो अगर आपको कहीं पाव नहीं मिलते हैं ना, तो आप ब्रेड ले सकते हैं। तो जिस तरह से आप पाव को सेकते हैं, बस उसी तरह से आप ब्रेड को भी सेक लीजिए। दोनों का जो टेस्ट है ना वो सेम ही है। अब डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक और नमक डालकर फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो ये टमाटर है ना ये जल्दी से गल जाए। तो इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसके ऊपर ढक कर रख देंगे एक प्लेट और ये सारी ही सब्जियों को पकने देंगे। प्लेट हटा देते हैं और इन सभी सब्जियों को अच्छे से दोबारा से मिक्स कर लेंगे। तो ये सारी सब्जियां अच्छे से गल चुकी हैं। अब जो बाकी के मसाले बचे हैं ना उन्हें भी हम डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर ली है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब डालेंगे pav bhaji masala.
Pav bhaji masala मैंने डाला है ढाई चम्मच और इसके अलावा आपको कोई भी एक्स्ट्रा मसाला डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पाव भाजी मसाले के अंदर आपको सारे मसाले मिलेंगे। तो इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब दोबारा से इसे ढक कर रख देते हैं एक प्लेट से, ताकि जो हमने मसाले इसके अंदर डाले हैं वो भी सब्जियों के साथ अच्छे से पक जाए। प्लेट हटा देते हैं और ये देखिए मसाले के ऊपर भी ना तेल आना शुरू हो चुका है और मसाला भी अच्छे से पक चुका है। अब इन मसालों को मिक्स कर देंगे और बिना ढके ही ना सिर्फ एक मिनट के लिए इसे और पका लेंगे। जो सब्जियों को हमने मैश किया है उसे डाल देंगे मसाले के अंदर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि आप भूल जाते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैश की हुई सारी सब्जियां अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब डाल देंगे भाजी के अंदर पानी और पानी मैंने इसके अंदर डाला है एक गिलास। अब इसे फिर से मिक्स कर देंगे और इसे वापस से पकने देंगे। तो इसके ऊपर ढक कर रख देते हैं प्लेट। अब प्लेट हटाकर भाजी को चला देंगे। अब गैस का जो फ्लेम है उसे आप लो मीडियम कर सकते हैं, क्योंकि जो ये बुलबुले हैं ना ये उड़ते ज़्यादा हैं, तो इससे आपकी जो गैस है वो भी गंदी हो सकती है। तो भाजी भी बनकर रेडी हो चुकी है और ये देखिए जिस तरह से भाजी बाहर मिलती है गाढ़ी गाढ़ी, उसी तरह से हमने भी घर पे बना ली है गाढ़ी गाढ़ी। तो अब भाजी के अंदर मैं डाल दूंगी आधा नींबू का रस और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं ना, क्योंकि कुछ बच्चों का क्या होता है कि मटर नहीं खाएंगे, आलू नहीं खाएंगे, टमाटर नहीं खाएंगे, तो आप इस तरह से सब्जियों को मिक्स करके उन्हें खिला सकते हैं और उनको किसी भी सब्जी का टेस्ट एक नहीं आएगा और बच्चे भी ये भाजी खुशी-खुशी खाएंगे। अब डाल देंगे हरे धनिया के कटे हुए पत्ते, बारीक कटा हुआ प्याज और, और भी अच्छे टेस्ट के लिए डाल देंगे इसमें बटर। और जब आप ये भाजी किसी को दोगे तो इसी तरह से बटर और धनिया के पत्ते डाल कर ही देना, उससे और भी अच्छा लगेगा। तो भाजी तो बनकर तैयार हो चुकी है, तो इसे ढक कर रख देते हैं एक प्लेट से। और मैंने यहाँ पर लिए हैं पाव। आप पाव कोई से भी ले सकते हैं, कोई से भी ब्रांड के ले सकते हैं। और जो ये पाव का पैकेट है ये मुझे मिला है चालीस रुपये का। आप पाव को पैकेट से बाहर निकाल लेते हैं। और इन लोगों ने ना ये सारे ही पाव आगे पीछे कर दिए हैं, जिसकी कटिंग अगर मैं करूँगी ना तो वो भी आगे पीछे ही होगी। तो जो ये छः पाव थे ना इसे मैंने काट लिए हैं और ये देखिए इसकी कटिंग कितनी आगे पीछे हो चुकी है। अब इन पाव को मैंने बीच में से भी काट लिया है। तो अब इन्हें सेकना शुरू करते हैं। गैस पे मैंने तवा रख दिया है और इसके ऊपर मैं डाल दूंगी बटर। बटर को मेल्ट हो जाने देंगे। तो बटर मेल्ट हो चुका है। अब इसके ऊपर मैं डाल दूंगी हरे धनिए के कटे हुए पत्ते। अब जो धनिए हमने डाले हैं ना बटर के अंदर, उसे पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब जो पाव काटे थे अब उन पाव को बटर और धनिए में अच्छे से कोट कर लेंगे आगे पीछे और इन्हें सेक लेंगे। एकदम बाहर जैसा टेस्ट ना पाव भाजी का आप घर पे ही ला सकते हैं और इसको बनाने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी है और टेस्ट भी आपको एकदम बाहर जैसा मिलेगा। तो ये पाव तो एक साइड से सिक गए हैं, अब इसे पलट देते हैं ताकि दूसरी साइड से भी सिक जाए।
तो ये चारों ही पाव अच्छे से सिक चुके हैं। अब इसे तवे से हटा देते हैं और पाव भाजी के लिए मैंने प्लेट भी तैयार करके रख ली है, जिसमें मैंने ली है हरी चटनी, नींबू, प्याज और खीरा। बिल्कुल मैंने भी वैसे ही प्लेट लगाई है जैसे जब हम बाहर पाव भाजी खाने जाते हैं ना, और जो जो वो लोग प्लेट में रख कर देते हैं बस वही चीज़ें मैंने भी प्लेट में रख ली हैं ताकि एकदम बाहर जैसा फील आए। तो पाव को भी मैं रख दूँगी प्लेट में और अब डालेंगे गर्मा गर्म भाजी। भाजी के ऊपर डाल देंगे बटर। तो ये लीजिए एकदम बाहर जैसी लेकिन घर पे ही बनाई हुई पाव भाजी बनकर तैयार हो चुकी है। ये खाने में भी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर यकीन नहीं हो रहा ना तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखना। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा ना आप मेरी इस रेसिपी को शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।